फिनाले के इतने करीब पहुंचकर कौन सा कंटेस्टेंट है वो संडे वाले दिन यानी कल है वो एलिमिनेट हो जाएगा। जी हाँ, इस पर बड़ी अपडेट लेके आ चुके हैं। कौन सा कंटेस्टेंट है वो इंडियन आइडल सीजन 13 से एलिमिनेट होने वाला है। और आपको पता है कि KDC FILMY पीछे कहाँ रहने वाला भाई ऐसी अपडेट देने में, तो भाई चैनल सब्सक्राइब कर ले, हम आपको फिनाले तक लगातार अपडेट देने वाले हैं। तो यहाँ पर गाइस सबसे पहले बात करें कि ऐसा कौन सा भाई कंटेस्टेंट है जिसे कम वोट मिले हैं, उसके साथ साथ जजेस के भी स्कोर काउंट होते हैं, तो उनके हिसाब से भी कौन सा ऐसा कंटेस्टेंट है जिसे कम स्कोर मिला है जिसकी वजह से वो एलिमिनेट हो जाएगा। तो यहाँ पर गाइज आपको बताएं तो इस वक्त है वो टॉप सेवन कंटेस्टेंट है इंडियन आइडल सीजन 13 के शो में। तो ऐसे में खतरे की घंटी भाई किसके ऊपर है, क्योंकि यहाँ पर इतने करीब पहुंचकर एलिमिनेट होना भी कहीं ना कहीं एक सदमे से कम नहीं है, क्योंकि इसके बाद सीधा फिनाले है और फिनाले के इतने करीब पहुंचकर एक ऐसा कंटेस्टेंट होगा वो टॉप सिक्स से बाहर हो जाएगा, मतलब टॉप सिक्स में वो नहीं पहुंच पाएगा, यानी टॉप सेवन से वो बाहर हो जाएगा। तो बस सीधे से टॉप सिक्स कंटेस्टेंट मिल जाएंगे और वो फिनाले में जाएंगे। तो ये अपने आप में एक बड़ी बात होगी, जो टॉप सिक्स जाएंगे उनके लिए ये बड़ी बात होगी, वो फिनाले तक पहुंचते हैं। लेकिन ऐसा कंटेस्टेंट कौन सा है, तो यहाँ पर अगर बात करें तो नंबर वन पे चल रहे हैं इस वक्त ऋषि, नंबर टू पे वोटिंग के हिसाब से आपको बता रहे हैं, नंबर टू पे दीप्ता चल रही है और नंबर थ्री की बात करें तो यहाँ पर सेंज्योति है। जी हाँ, चिराग कोतवाल टू पे थे, थ्री पे थे, अब सीधा नंबर चार पे आ चुके हैं और नंबर पाँच पे है इस वक्त देबोस्मिता और नंबर छः पे शिवम और नंबर सात पे सोनाक्षी कर। तो मतलब साफ है कि यहाँ पर शिवम और सोनाक्षी में से कोई एक है वो एलिमिनेट हो सकता है। तो ज़्यादा चांसेस है वो कहीं ना कहीं सोनाक्षी के लग रहे हैं, लेकिन अपने आप में एक ये बात भी देखनी होगी कि इस हफ्ते एलिमिनेशन होता है कि नहीं। ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं कि एलिमिनेशन नहीं होगा क्योंकि फिनाले है वो एक दो हफ्तों के बाद है, तो इस हफ्ते नो एलिमिनेशन रह के अगले हफ्ते एलिमिनेट करके फिर फिनाले तक पहुंच जाएंगे टॉप सिक्स कंटेस्टेंट। बाकी की अपडेट आपको KDC FILMY देता ही रहेगा, तो बस चैनल सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, आप हमें बताइए कि ऐसा कौन सा कंटेस्टेंट है जो इतने करीब पहुंचकर एलिमिनेट हो जाएगा, शिवम रहेगा या फिर सोनाक्षी? कमेंट बॉक्स में लिख डालिए।